दोस्तों यदि आप Facebook में Reels अपलोड करते हैं तो Reels में अच्छी खासी अर्निंग है, इसमें तो कोई भी शक नहीं है दोस्तों। पर अर्निंग आप तभी कर सकते हैं जब आप कोई भी Reels अपलोड करते हैं और आपके Reels में कोई भी क्लेम वगैरह देखने के लिए नहीं मिलता है इस तरह का your video is unable to be monetize because of a music rights match. यदि आपके वीडियो में इस तरह का यहाँ पे मैसेज शो कर दिया, यानी कि ये जो वीडियो है आपका, ये जो Reels है, ये आपका monetized नहीं होगा म्यूजिक के चलते और आपको कोई भी अर्निंग नहीं होगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों मेरा कुछ Reels ही इस तरह का रहता है कि मुझे यहाँ पे Bollywood का सॉन्ग लेना पड़ता है, जिसके चलते मेरा कोई भी Reels यहाँ पे monetized नहीं हो रहा है। सभी Reels में ये वाला आ जाता है। अब मेरा वीडियो ही उस तरह का रहता है Reels की मुझे Bollywood का सॉन्ग यहाँ पे यूज करना पड़ ही जाता है और सभी में इस तरह का यहाँ पे आ जाता है, जिसके चलते मेरे Reels में कोई भी अर्निंग अभी नहीं हो रहा है। देख सकते हैं सभी में आ गया, जितना मेरा यहाँ पे Reels अपलोड होता है सभी में देख सकते हैं, किसी में बाकी नहीं रहता है, सभी में यहाँ पे आ जाता है। तो यदि आपके साथ भी ऐसा समस्या आ रहा है दोस्तों तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ इसका उपाय बताऊंगा। किसी किसी Reels में नहीं आता है, वो सॉन्ग पे डिपेंड करता है। देखिए जैसे इस वाले Reels में यहाँ पे नहीं आया है, बाकी यहाँ पे देखिए और भी Reels दिखाते हैं। देखिए इस Reels में भी यहाँ पे नहीं आया है, ठीक है, एक दो Reels में नहीं आता है, वो सॉन्ग पे डिपेंड करता है। इस वाले Reels में भी यहाँ पे नहीं आया है, इस वाले Reels में भी यहाँ पे नहीं आया है। चलिए तो बहुत अच्छा बात है। देखिए इस वाले Reels में यहाँ पे आ गया, यानी कि ये सॉन्ग पे डिपेंड करता है। इस वाले Reels में भी यहाँ पे आ गया है। तो सबसे पहले आपको बताते हैं दोस्तों कि आप कैसे चेक करेंगे कि आपका जो Reels है दोस्तों वो monetized है या नहीं है, ठीक है, क्लेम आया है या नहीं आया है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को तो ये चेक करने के बारे में पता भी नहीं होता है कि कैसे चेक किया जाता है। क्योंकि यहाँ पे मान चलिए नोटिफिकेशन में आपका नहीं दिखाया, ठीक है, क्लेम वगैरह का कोई भी मैसेज यहाँ पे शो नहीं किया तो आप कैसे जानेंगे। और बहुत दिनों के बाद यहाँ पे शो भी जल्दी नहीं करने लगता है क्लेम यदि आता है तो Reels में। फर्स्ट फर्स्ट में तो शो करता है, उसके बाद यहाँ पे शो करना बंद कर देता है। तो आप कैसे चेक करेंगे, ठीक है, तो चेक करने के लिए आपको करना क्या है दोस्तों कि यहाँ पे अपने प्रोफाइल में आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट आपको दिख रहा है यहाँ पे आपको कर देना है क्लिक। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए कॉपी लिंक लिखा हुआ है। इस लिंक को आपको करना क्या है दोस्तों, कॉपी कर लेना है और व्हाट्सअप में या कोई भी नोटबुक आपका होगा तो उसमें आपको करना क्या है दोस्तों, पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपको जो है कुछ इस तरह का ऑप्शन आएगा, ठीक है, खुलेगा, यानी कि आपका Facebook ही ओपन हो जाएगा Facebook एप्लीकेशन के अंदर। जैसे ही आप लिंक में क्लिक करेंगे, या तो आप है सो व्हाट्सअप में भी इस चीज़ को कर सकते हैं। जैसे मैं व्हाट्सअप में भी आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मैंने उस लिंक को कॉपी किया, यहाँ पे पेस्ट किया, ये मेरा ही व्हाट्सअप है। अब इस लिंक पे मैं जैसे ही क्लिक करूँगा देखिए मेरा ही Facebook ओपन हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे देखिए वही चीज़ दिखा देगा, your video is unable to be monetize. जिसमें जो वीडियो हमारा monetized नहीं रहेगा उसमें इस तरह का रेड एरर आ जाएगा और इस तरह का लिखा हुआ आ जाएगा, ठीक है। तो समझिए वो Reels आपका monetized नहीं है। तो चेक आप जो है दोस्तों इसी तरह कर सकते हैं, या तो आप इसे दोस्तों क्रोम ब्राउज़र से भी चेक कर सकते हैं। क्रोम ब्राउज़र में अपने Facebook को लॉगिन करके डेस्कटॉप साइड में करके, ठीक है। तो चेक करना कोई भी बड़ी बात नहीं है, वो तरीका सबसे आसान और इजी लगा मुझे, इसलिए मैंने इस तरीके के बारे में आपको बता दिया कि कॉपी लिंक कीजिए, कहीं पर भी पेस्ट कीजिए लिंक को और क्लिक कर दीजिए लिंक में, तो डायरेक्ट आप जो हैं चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जब भी Facebook में Reels अपलोड करता हूं दोस्तों तो मुझे करना क्या पड़ता है कि Reels को लेके यहाँ पे ऑडियो में जाना पड़ता है और यहाँ पे ऐड म्यूजिक में जाके यहाँ पे इस तरह म्यूजिक को सुनना पड़ता है। जो भी म्यूजिक मुझे अच्छा लगता है उस म्यूजिक को मैं ले लेता हूँ, ठीक है। ले लेने के बाद नेक्स्ट वगैरह करके अपलोड कर देता हूँ। तो यहीं से सारा म्यूजिक यहाँ से मैं उठाता हूँ। यहाँ से जितना भी म्यूजिक Bollywood वाला रहता है, यहाँ पे देखिए यहीं से म्यूजिक उठाता हूँ। पर यहाँ पे जितना भी म्यूजिक है दोस्तों सारा म्यूजिक यहाँ पे कॉपीराइट फ्री वाला नहीं है, बहुत सारा है और बहुत सारा नहीं भी है। तो इसमें Facebook को थोड़ा काम करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि बहुत मेहनत से हम लोग Reels बनाते हैं और सॉन्ग ले लेते हैं और सॉन्ग की वजह से हमारा जो Reels है दोस्तों वो monetized नहीं होता है, जिसके चलते हमें कोई भी अर्निंग वगैरह नहीं होता है। तो इसमें Facebook को थोड़ा यहाँ पे सुधार करना चाहिए, सारा यहाँ पे केवल कॉपीराइट फ्री वाला यहाँ पे रखना चाहिए। अब हमारा Reels ही कुछ इस तरह का होता है दोस्तों, जिसमें हमें Bollywood के सॉन्ग को ही यूज करना पड़ता है, क्योंकि Bollywood के सॉन्ग को यूज नहीं करेंगे तो हमारा Reels जो है दोस्तों ये बेकार हो जाएगा, ठीक है। तो यदि आप जो है दोस्तों इस समस्या से बचना चाहते हैं, कॉपीराइट के क्लेम वाले समस्या से, तो आपको करना क्या है दोस्तों, या तो आपको Facebook का ऑडियो लाइब्रेरी से म्यूजिक डाउनलोड करके यूज करना है अपने Reels में, या तो फिर काइन मास्टर के अंदर जो म्यूजिक रहता है वो भी कॉपीराइट फ्री वाला रहता है, उसको आप यूज कर सकते हैं। पर वो उसमें क्या है दोस्तों कि म्यूजिक जो है वो Reels में एकदम बेकार लगता है, क्योंकि जब तक आप Reels में Bollywood का सॉन्ग नहीं देंगे आपका जो Reels है दोस्तों वो चलेगा ही नहीं, यानी कि कोई फ़ायदा ही नहीं होगा, व्यूज जो है नहीं आएगा। आप म्यूजिक लगा के देख लीजिए और Bollywood का सॉन्ग लगा के देख लीजिए, दोनों में काफ़ी अंतर आपको देखने के लिए मिलेगा। म्यूजिक लगाने से वीडियो में Reels में जान आ जाता है, ठीक है, क्योंकि सॉन्ग प्ले होता है तो थोड़ा अच्छा लगता है, और वहीं आप म्यूजिक लगा देंगे तो एकदम बेकार सा लगता है। तो खैर अब हम इसमें कर भी क्या सकते हैं दोस्तों, हमारा Reels से ही कुछ इस तरह का होता है कि हमें Bollywood के सॉन्ग को यूज करना पड़ जाता है, और जो ही Bollywood के सॉन्ग को यूज करते हैं तो सारे Reels में क्लेम हो जाते हैं और अर्निंग वगैरह कुछ होता नहीं है। तो इससे बचने का भी फिलहाल एक ही तरीका है कि आप जो है या तो Facebook के ऑडियो लाइब्रेरी से म्यूजिक यूज़ करें या फिर काइन मास्टर का म्यूजिक यूज़ करें, लेकिन उससे आपके Reels में बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा, रीच वगैरह नहीं बढ़ेगा, जिसके चलते व्यूज वगैरह बहुत ही डाउन हो जाएगा आपके Reels में। तो फिलहाल दोस्तों मुझे अभी इस प्रॉब्लम से निपटने के लिए कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिला दोस्तों। जैसे ही मुझे इस प्रॉब्लम से निपटने का सॉल्यूशन मिल जाता है मैं आपको वीडियो बना के बता दूंगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करते हैं। यदि आपका Facebook या इंस्टा से रिलेटेड कोई भी सवाल हो दोस्तों तो मुझे नीचे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं आपको हंड्रेड परसेंट रिप्लाई करूँगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Jai Hind Dosto.